ये मैं कैसे दिख रही हूँ? लगता है कुछ कैमरे में लगा है, लगता साफ करते हैं। हाँ, अभी ठीक है। अगर आपको भी ये जानना है ये makeup look मैंने कैसे क्रिएट किया तो let's begin with the video. मैंने सारे प्रोडक्ट अंडर 500 रखे हैं, साथ ही साथ कई प्रोडक्ट ऐसे हैं जो मल्टीटास्किंग है। यहाँ पे हाइड्रेशन के लिए मैंने ponds का जेल यूज़ किया है। उसके बाद मैं Good Vibes का सीरम यूज़ करूँगी। आप किसी भी एज के हैं, आप सीरम लगाएं, आपके लिए एंटी एजिंग थोड़ा डिले करता है वो प्रोसेस को और आपके स्किन को अच्छे से प्रेप करके रखता है। ये लुक मैरिड और अनमैरिड दोनों के लिए कंफर्टेबल है। आप चाहें तो इसमें कभी भी कुछ भी ऐड ऑन और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। मैंने प्राइमर के लिए आफ्टर nivea का after shave lotion लिया है जो कि sensitive वेरिएंट में है। All credit goes to Nikki tutorial. आप प्राइमर लगाइए और उसे थोड़ी देर सेट होने के लिए छोड़ दीजिए for the further steps. Next मैंने यहाँ पे Lakme का 9 to 5 foundation लिया है। ये ये ऑलमोस्ट मीडियम कवरेज का है और मैं इसे अच्छे से ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। अच्छे से सर्कुलर मोशन में मैं ब्लेंड कर लूँगी। और प्लीज़ अपने नेक को बिल्कुल ना भूलें। जब मेरा फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा तो मैं नेक्स्ट कंसीलर का यूज़ करूँगी। यहाँ पे मैं एसेंस का कंसीलर ले रही हूँ। ये मेरे लिए हाईलाइटिंग शेड तो है पर मेरी स्किन से ओनली वन शेड लाइटर है, क्योंकि जनरली लोग दो शेड लाइटर लेते हैं पर मैंने एक ही शेड लाइटर लिया है। और सेम मैं आई बेस के लिए इसे आईलिड पे भी लगा लूँगी और अपनी यूजुअल हाईलाइटेड एरिया पे भी लगाऊंगी, या जहाँ पे मुझे लगता है कि मुझे थोड़ी नीड है मैं वहाँ पे लगा लूँगी। मैं आइज़ का सबसे लास्ट में ब्लेंड करूँगी। पूरे फेस का मैंने ब्लेंड कर लिया है, अब मैं केवल आइज़ का ब्लेंड करूँगी। मैंने यहाँ पे किसी भी कलर करेक्टर का यूज़ नहीं किया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है तो आप कलर करेक्टर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अपने आप बेस सेट करने के लिए मैंने l'Oreal का मैट कॉम्पैक्ट लिया है। आप इसका कंडीशन देख के समझ सकते हैं कि how much I love this compact. So ये आपके बेस को बहुत अच्छे से सेट करता है एंड मैं इससे अपना बेस को अच्छे से सेट कर लूँगी। इसके बाद मैं miss claire का एक आई शेडो यूज़ करूँगी जो कि बहुत अच्छे से ब्रोकन था। अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा how I fix my eye shadow, तो इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अप है। मैं इसका लिंक वीडियो के एंड में भी दे दूँगी, आप वहाँ जाके इसे चेक कर सकते हैं। उससे मैं अपने आईब्रो फिल कर लूँगी।
ये ब्रश इसके साथ ही मिला था, सो मैं यहाँ पे और बहुत ज़्यादा कोई ब्रश नहीं यूज़ कर रही हूँ। जो उसके साथ मिला था मैं केवल उसी को यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैं आईब्रो को उसकी नेचुरल शेप में ही फिलअप कर रही हूँ, बस जहाँ पे गैप्स है मैं वहीं पर उसको, उस पाउडर को फिलअप कर दे रही हूँ। इसके बाद मैंने मिस रोज़ का एक ब्लश पैलेट लिया है, इसी को मैं as a eye shadow use करूँगी। पहले जो सबसे लाइट शेड है उसको अपने क्रीज में और उसे ब्लेंड अच्छे से किया है। सर्कुलर एंड विंडशील्ड मोशन में मैंने उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। अच्छे आई मेकअप के लिए आपको अच्छे से इसको ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है और बहुत हल्के हाथों से आप उसे करिए। उसके बाद थोड़ा सा डार्कर शेड मैंने उससे करके वहाँ पे केवल उसे अपनी क्रीज में प्लेस किया है और प्लेस करने के बाद उसे अंदर की तरफ उसे ब्लेंड कर रही हूँ। सेम मैं और दूसरी आईज़ में भी रिपीट कर लूँगी। And I am happy with my blending. मैंने प्रेस ग्लिटर्स लिया है जो कि मैंने एक लोकल मार्केट से ख़रीदा था। ये प्रेस प्रेस ग्लिटर्स हैं, सो इसके लिए आपको कोई भी ग्लू की ज़रूरत नहीं है। बस मैंने फिंगर से लेके इसे अपनी इनर आईलिड पे प्लेस कर लूँगी। इसके बाद मैं आईलाइनर के लिए Stay Quirky का ब्लू आईलाइनर यूज़ करूँगी और उससे एक छोटा सा विंग बनाऊँगी। आईलाइनर लगाने के लिए मैंने छोटे छोटे स्ट्रोक्स का यूज़ किया है और इनर आईलिड पे मैंने बहुत थिन रखा है और आउटर आईलिड पे उसे थोड़ा सा ब्रॉड रखा है। अब मैं यहाँ पे जो मैंने विंग के लिए वी बनाया था उसे फिल इन कर लूँगी। दोनों आईलाइनर लगाने के बाद आप आंखों का डिफरेंस देख सकते हैं। सेम पैलेट से मैं ब्लश का भी यूज़ करूँगी as it's a blush palette, तो स्माइल एंड अप्लाई। मैं हमेशा ब्लश को यूज़ करने के लिए उसका जो भी एक्सेस होता है उसको रिमूव करना पसंद करती हूँ, क्योंकि आप ब्लश को बिल्डअप कर सकते हैं पर उसको रिमूव करना एक टास्क होता है। जब बहुत ज़्यादा लग जाए तो आपके फेस क्लाउन जैसा लगता है। अब मैं सेम जो हमने अपर आईलिड पे किया था सेम लोअर आई आईलिड पे करेंगे। लाइट एंड डार्क शेड के कलर्स को हम अच्छे से लोअर आईलिड पे ब्लेंड कर लेंगे। सेम मैं दूसरी आईज़ में भी कर लूँगी। यहाँ मैं फे, फेसेस का मैंने काजल लिया है और उसे थोड़ा सा एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से स्मज कर लूँगी। कॉन्टोरिंग के लिए मैं सेम miss claire का वो आई शेडो लूँगी और अपनी जॉ लाइंस पे, अपने हॉलो ऑफ द चीक्स पे उसे अच्छे से प्लेस कर लूँगी। मैं बहुत ज़्यादा हेवी कंटोरिंग करना नहीं कर रही इस टाइम। यहाँ पे मैंने बहुत स्लाइटली सा कंटोरिंग किया है और ऑफ कैमरा जाके मैंने आईलैशेस लगाई है। अब शिवाना कलर्स का मैंने यहाँ पे हाईलाइटिंग पैलेट लिया है, जिसे मैं अपने इनर आईज़ में लगा लूँगी। इसके बाद मैं अपनी ब्राउ बोन पे लगाऊंगी और सेम हाइलाइटर्स को मैं अपने हाई पॉइंट्स ऑफ फेसेस फेस पे भी लगा लूँगी, जैसे bridge of the nose, forehead, cupid bow, chin. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए and share with your friends. आपको इस वीडियो में कुछ भी कमी रही हो या आपको कोई रिक्वेस्ट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में मैंने कोशिश किया है कि कम से कम टूल और कम से कम प्रोडक्ट का यूज़ करूं। जो मल्टीटास्किंग हो सकते थे प्रोडक्ट मैंने उनका यूज़ किया है और जो प्रोडक्ट के साथ ब्रश आए हैं मैंने उन्हीं ब्रश का यूज़ किया है इसमें। यहाँ पे लिप्स के लिए मैंने M.N का लिप पेंसिल यूज़ किया है और इसी को एज अ लिपस्टिक यूज़ करूँगी। ये बहुत मैट है और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है, आराम से विदाउट टचअप आपके दो से तीन घंटे चलती है and very pocket friendly also. इस वीडियो में जो भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं वो सारे के सारे 500 के अंदर है। यहाँ पे लुक को इन्हेंस करने के लिए मैंने इयरिंग्स लिए हैं और बहुत छोटी सी बिंदी का यूज़ किया है। साथ साथ एक स्टडेड वॉच ली है और ब्रेसलेट लिया है और बालों को बहुत सिंपल रखा है क्योंकि मोस्टली गर्ल्स बालों को बहुत ज़्यादा हीटिंग टूल्स और अदर थिंग्स से उसको स्टाइल नहीं करती हैं, इसलिए मैंने बालों को बहुत सिंपल रखा है। आप इस लुक में कहीं पे भी कुछ भी ऐड ऑन और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं अपनी पसंद और अपने कंफर्ट के हिसाब से। आपको ये लुक पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, Share कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने कोई भी सुझाव और कमी हमें ज़रूर बताइएगा। आपसे मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और सेटिंग स्प्रे के लिए यहाँ पे मैंने जीवा का रोज़ वाटर लिया है और मैं इसे एयर ड्राई होने दूँगी। ये मेरा फाइनल आउटकम है। इसे आप किसी भी पार्टी में, किसी भी शगन में इसे रिक्रिएट कर सकते हैं। मिलती।